बाई, मुझे ना ब्रॉकलेसलर जैसा बनना है क्या? क्या? हाँ बाई, मैं भी जीम जाओंगा, बॉड़ी बनाओंगा अबे, ब्रॉकलेसलर नहीं हिरो अलूम बना कर छोड़ेंगे इंडियन जीम वाले तुझे जीम जाकर बाड़ी नहीं बनती, चुतिया बनता है चुतिया आज मैं बताओंगा तुझे इंडियन जीम के फंडे सुनकर फूर जाएंगे तेरे आंडे तुझे पता है, 90% लोग जीम की जहरातियों का पोस्टर देखकर जीम लगाते ये पोस्टर देखकर सड़े सड़े लोगा बाबुराओ खड़ा हो जाए आईसा लगता है जैसे आंदर खुपसूरत हसीनाई डंबेल्स पकड़ कर इंतजार कर रही तेरा और जैसे ही तुझे जीम के अंदर एंट्री मारेगा तेरा खड़ा बाबुराओ दो सेकेंड में आत्मात्य कर देगा क्योंकि वहाँ हसीनाओ की जगा सिर्फ नंगे बालो वाले भालू मिलेंगे तुझे आईसा लगता है जैसे अंदर जाते ही तेरे साथ गैंग बैंग होने वाले है तुझे पूरी जीम में कही भी लड़की दिखाई नहीं देंगी लेकिन जीम के काउंटर पे हमेशा एक होट लड़की रखते बेंचोत आदमी कितना भी गरिब क्यों न हो आईसा तराशा हुआ हुआ हुसन देखकर साल बर की मेंबर्शिप तो लही लेगा हेलो सर मैं आपकी क्या सहायता कर सकती हूँ जी मुझे जिम लगा नहीं है ओके सर और क्या आप हमारी पूरी साल लेना चाहेंगे क्या मेंबर्शिप नाई नाई सिर्फ एक माईने का बताओ सर मैं आपको रोज दूँगे क्या पर्सनल ट्रेनिंग हा हा बता बता कितना पैसा चाहिए तुझे पूरी साल की मेंबर्श बिलूँगा मैं आज हा हा सिर्फ पंदरा हजार बेचारे के पूरे मैने की पगार हड़ अप लेंगे ये भोसड जिम वाले जिम का सबसे बे रहम और खतरनक प्रानी होता है ये ट्रेनर ये भोसड बिल्ला भूल ही जाता है कि जिम की ट्रेनिंग दे रहा है या कमांडो की पहले ही दिन बोलेगा अच्छा सो पुश अप्स मारो सला या एक पुश अप्स मारो तो गान फटके आप में आजाए लगता है पहले ही दिन मेरे को संशन बेजेगा ये लन बुद्धी तुझे पता है ये सेलफी खिचने का कीड़ा सिर्फ लडकियों में नहीं लडकों में भी होता है दो मिनिट जिम करेंगे दो बार सेलफी खीचेंगे, फिर दो मिनिट जिम करेंगे फिर दो बार सेलफी कीचेंगे, वो भी चुपचप कोने में जाकर नहीं खीचेंगे, मेरे आइने के सामने आकर खीचेंगे, फिर वो फोटो फेस्बुक पर अपलोड करेंगे, यो, सिक्स अबे अप्स नहीं बच्चा निकलेगा उस फैमिली पैक से कुछ बंदे जिम में आते ही समाथ सुधारक बन जाते खुद का वरकाउट गया भाड में बिना वज़ा की सोशल सर्विस चालू कर देते जिम में ठीक से 10 दिन भी नहीं हुए जिम लगाए और 5-5 मिनिट में आएंगे भाई देख तू ये गलत कर रहा है तू आइसा मत कर आइसा कर क्यों बै गुमनाम चुसे हुए आम निकल ले यहां से वरना कर दूंगा तेरे टटे जाम जिम में सबसे ज़्यादा गुस्सा मुझे इन चूतियों पर आता है ये हरामकोर वरकाउट होने के बाद एक दंबेल रखेंगे कश्मिर को और दूसरा रखेंगे कद्या कुमारी को जैसे हम 10 किलो का दंबेल उठाने जाए एक आता है 10 किलो का और दूसरा आता है 15 किलो का मैं ये सोचने लगा साला लगता है हिलाने के वज़े से एक हाथ में पावर कम हो चुकी है शायद फिर बाद में पता चलता है कि बेंचोद एक डंबेल 15 किलो का है ये वही लड़के होते हैं जो मैंच में 10 वी में 10 बार फेलो हो चुके होते हैं इनको 10 और 15 का डिफरेंस पता नहीं चलता फिर जब ये सब बक्चोदी तू एक मैना जहलने के बाद खुद को आईने में देखेगा ऐसा लगेगा तू बनने आया था जौन सिना इन्होंने बना दिया कमसिन मिना इतना खतम शरील देखकर तू निराश हो जाएगा और तू वह जिम छोड़ देगा जिसके लिए तूने साल भरके 15,000 रुपे दिये थे इसलिए मैं जिम नहीं लगा था लगता है भाई आपका भी चूटिया काटा है इन जिम वालोंने अच्छा तो इस वीडियो के साथ हमारे चैनल पर 10,000,000 व्यूज कम्प्लिट हो चुके है और शायद इस वीडियो के बाद 1,000,000 सस्काइबर्स भी हो जाए इतने कम समय में इतना सारा प्यार देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और आगे भी ऐसे हमारी बक्चोदी सेते रहिए और अगर आपको ये वीडियो पसंद आ गई है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए चैनल को सास्काइब कर दीजिए और चालो निकलो